नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग उम्मिद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे स्वस्त होंगे आज के जो हमारे बीडियो को भी से हैं वनस्पती सास्तर के बारे में काफी दिनों से पेड़ पोधे के बारे में जानकारी नहीं बताया हूं अलग अलग बिडियो में बोलता हूं अलग अलग प्रकार के देवी देवता वास करते हैं निवास करते हैं इसी करम में आज में आप लोगों को एक अशा पौधा के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही पवित्र पौधा है बहुत ही किम्ती पौधा है बहुत ही खास पौधा है और ये पौधा आपके भाग्या बदल सकता है गरिबी मिटा सकता है इस पौधे की खोज में हर कोई प्राया लगे होती हैं लेकिन किस्मत वाले को ये पोधे मिल पाते हैं इस पोधे की प्रसंसा बड़े-बड़े रिसी महात्माओं ने किया है बड़े-बड़े देवी दियोताओं ने किया है क्योंकि इस पोधे की अंदर वो चमतकार छुपा होता है जो दूसरे पोधे के अंदर में नहीं पाया जाता है। कुछ बीमारी को ठीक करने में काम जरूर आते उसमें कुछ ना कुछ चमतकारिक शक्तियां जरूर चुपी होती है। इसलिए से कटेरी कहते हैं तो जो सफेद कटेरी होता है इसका अलोकी क्यों चमतकारिक परयोग बताऊंगा। मिस कर दिये तो सारे जिन्दगी पस्ताना पड़ेगा। मतकारिक शक्तियां पास सकते हैं तो बिड़ो को ध्यांद से देखना विड़ो में आगे बने सपले कोमेंट बॉक्स में जय हिन जय आयरुवेद नहीं लिखे तो लिख दीजे और विड़ो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस प्रकार के जो जानकारि बाताना भारत में लूपत होरे जो प्राचीन ग्यान की गुर्ताम रहा से भरी जो जान करी हैं वह आप सभी लोगों को बिड़ बना करके फिर से जानकरी आप सभी तक पहुचाने के प्रयास करें ताकि भारत भुमीर से इस प्रकार के प्राचीन ग्यान की जो अमुल्य ज अब ग्रामीडी लाकों में राते तो बहुत ही आसानी से यत्रा तत्रा देखनी को मिल जाते हैं लेकिन इसके अंदर में चमतकारिक शक्तिया नहीं होती जो सफेद कलर की कटेरी होता हैं जिसमें सफेद कलर की फूल आता हैं वो कटेरी का पौधा अध्यात्मे के दिरिष्ट के में जो सफेद कलर का फूल फूलता है इसके जड़की नीचि में हीरे जवारत सोना चांदी जो हंड़े बटूवे होते हैं यह दबे होती और बहुँ reliable हो चुके हैं हर जो सफबापत के नहीं फूलते जिस खटेरि के पौधे की नीचिEMेंए गढ़ा धन होता हैं जैसे क हंडे हैं बटवे हैं हीरे हैं जवारत हैं वही जो कटेरी हैं सफेद कलर की उसमें फूल आते हैं उसी कटेरी में सफेद कलर की पुस्पा लगते हैं जहाँ पे सफेद कटेरी की पुस्पा मिले जाएं जो पौधे में सफेद जो कटेरी हो पौधे में सफेद कलर की पुस्प में देखे जो मंदीर के पास के पाउधें इसमें मिलते हैं जैसे की मंदीर परिसद हो गया समसान हो गार जंगल की कटेरी होते इसके अंदर में भी जमीन में दबावधन पाया दाएं तो यह थे धन प्राप्ति करने का पहला पर्योग चले मैं आप लोगों को कुछ और चमत पुस्पा मा लच्मी को शुकरवार के दिन उनके बीज मंत्रा पढ़ते हुए चढ़ा दें तो मा लच्मी ततकाल प्रसन होती हैं और लच्मी प्रसन होने के कारण समझ सकते हैं जब लच्मी आपसे प्रसन होते हैं तो आपके जियन में दूख, तकलीब, गरीबी, निर्धन समता, रोग, दोश, व्यादी, करजे, जीवन में चरी, परसानी तमाम तरह के समस्था जड़ से समापता हो जाते हैं जो लोग लच्मी को प्रसन करना चाते हैं ऐसे विक्ति अगर इनके पुस्पा मिल जाते हैं तो इनके पुस्पा कपरो कर सकते हैं चढ़ा सकते हैं माता पड़े व्यक्ति भी जो खाट में पड़े व्यक्ति हैं कुछ दिन तक अगर इनके जड़ को अगर तकीए की नीचे में रखते तो बीमार पड़े जो व्यक्ति हैं खाट में पड़े हुए हैं चलने फिलने में असमर्थ हैं ऐसे व्यक्ति भी चलने फिलने में दड़ने में शमर्थवान हो जाती है तंत्रबाधा अगर किशने आपके उपर कर दिये हैं जिसके करण आपको लंबे समय से बीमार हैं बीमार पड़े आपको समझ में नहीं आरे तो शारे तंत्रबाधा को खीच लेता है और आपको रोग मुक्ता कर देता है आपको तंत्रबाधा से मुक जाया है तो शमय भुद भवशा वर्तमान दिखते हैं आप में इस से दिखता हैं गुरुजाए हमले भूध भवशा वर्तमान सोयम की देखना है अब इसके लिए कोई उपाय बता दिजिये तो अगर आप भूध भवशा वरतमान देखना चाहते हैं तो तकिया के नीचे लाल कलर की कपड़े में इसे बांध करके तक ये की नीचे में रखे लपेड करके रखे तो भूद भयुष्व वर्तमान दीखते हैं और एक खास बाद ध्यान से शुनना आप दूसरे की भी भूश्व देखना चाहते हैं तो इस जड़ को अपने हाथ में रखना लाल कलर की कपड़े में बांध करके और कोभी मंत्रा भूद भयुष्व वर्तमान द्रिश्व करने वाला मंत्रा सीध कर लिजिए आब को यूटूब में या फिर गूगल में या फिर जो प्राचीन किताब उसमें बहुं सारे जानकारे मिल जाएंगे जो मंत्र से भूद भयु मन सान्थ रहता है कारो बार में नती मिलता है मन आपके हमेशा जैसे की चीड़ चीड़ पनर रहते हैं बार बार चोटी उसमे इन घुष momentos आना बंध हो जाते हैं मन कि लड़र लिए इसके जड़ बेल की जड़, महुआ की जड तीनों को घर में गार देनेशे घर में तंत्रबाधा नहीं लगता जो लोग तंत्रबाधा से बचना चाहते हैं जरूरी नहीं के सफ्यत कलर की ही कटेरी लाइए कोई भी कटेरी लाते हैं उसमें भी यह काम करते हैं तो कटेरी के जड बेल की जड महुआ की जड तीनों क घर में गारद निश्य घर में तंद्रबाधा नहीं लगता घर में इस्थाई लच्मी का वास होता है तथा घर में कभी भी धनकी कमी नहीं होती ऐसे घर स्वर्गा के शमान बन जाती है और इस पौधे की एक खास दूरलब परयोग बता देता हूं आयरुवेद में इसके जो बीज हैं इसे जैसे कि करी लोग गांजा पीते हैं उसी तरह इसके जो बीज हैं इसके बीज का धुम्रपान करनेशे इनके बीज के धुआ अपने मूँ में अगर आप खीशते हैं और बाहर फैंकते हैं तो दात में लगा जो कीड़े हैं वो शमापता हो जाते हैं बताये का जानकारी आनेवाले नेश्ट बीड़ ClinI में साधया की जाएगी बिल्कुल हमारे चैनल में आपके द्वाफ बताये कि जानकारी को एक बीड़ो बनाकर कर जानकारी हम अपनी चैनल के माध धमसी डैक्प और अगर आपको यह पोज्ट बहुत दीवे अलोकी चमतकारिक पौधि है तो यह थे छोटी सी जानकारी बड़ो अच्छी लगतू तो इसे लाइक कीजे और हाँ इस वीडो को अपने तक शिमीत मत रखने इसे आगे जरूरूर रुट करना हो सकते हैं झाल झाल